हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। मैं आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और UPPCL TG2 तैयारी को लेकर के काफ़ी सीरियस होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज बात करने वाले हैं कंप्यूटर, और कंप्यूटर का दोस्तों आज जो चैप्टर होगा वो मेमोरी होगा, ठीक है, यानी कि computer memory के सभी प्रकार के प्रश्न को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा, और साथ ही साथ अगर कोई भी डाउट हो तो आप लोग उसके लिए कमेंट कीजिएगा। और आप लोग TG2 का तैयारी कर रहे हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया है, निम्नलिखित विकल्पों में से असंगत विकल्प का चयन करें, ठीक है, यानी कि जो सबसे अलग है उसको यानी कि चयन करना है। तो चलिए ध्यान से समझना है। तो देखिए एस रैम, ठीक है, एस रैम और साथ ही साथ यानी कि डी रैम और उसके साथ साथ यानी कि ई पी रोम, ठीक है, ई पी रोम, उसके साथ साथ डबल ई पी रोम, ठीक है, double E P, double E P ROM, ठीक है, ये सब क्या है तो दोस्तों ये सब जो रैम का यानी कि टाइप है, ठीक है। लेकिन यानी कि मैग्नेटिक टेप जो दिया हुआ है ये सबसे अलग है, ठीक है ना। तो मैग्नेटिक टेप जो दिया हुआ है ये सबसे अलग है, और यानी कि विसंगत को यानी कि क्या करना था हमको, यानी कि असंगत को चूज करना था। तो राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, क्योंकि डी में जो दिया हुआ है मैग्नेटिक टेप दिया हुआ है। अगला प्रश्न पे चलेंगे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है क्वेश्चन में कारण निम्नलिखित में से किसमें डेटा को बनाए रखने के लिए निरंतर ताज़ा करने की आवश्यकता होती है, ठीक है, यानी कि जो डाटा होता है, ठीक है, यानी कि डाटा को यानी कि, अ, किसमें जो है यानी कि ताज़ा करने की आवश्यकता होती है। ताज़ा का मतलब क्या है तो रिफ्रेश करना, ठीक है, रिफ्रेश करना। और रिफ्रेश की अगर बात किया जाए दोस्तों तो रैम जो होता है दो प्रकार का होता है, एक एस रैम होता है, ठीक है, एक एस रैम होता है, ठीक है, एक एस रैम होता है और यानी कि डी रैम होता है, ठीक है। तो एस रैम में दोस्तों क्या होता है, इसको कभी भी रिफ्रेश करने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन डी रैम को दोस्तों जब तक रिफ्रेश नहीं कीजिएगा तब तक ये वर्क नहीं करेगा। तो इसीलिए यानी कि डी रैम को जो है यानी कि ताज़ा रिफ्रेश की आवश्यकता होती है। ई पी रोम भी ये रैम का प्रकार है, ठीक है, और एस रैम भी है और ई पी रोम भी है, ठीक है। लेकिन जो इसमें क्वेश्चन में पूछ रहा है कि रिफ्रेश करने की जो आवश्यकता होता है वो डी, डी रैम को होता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया है डी रैम। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पे चलेंगे। आज का अगला प्रश्न दिया है एस रैम में अक्षर एस क्या दर्शाता है, ठीक है, किसमें, तो एस रैम में। तो एस रैम की अगर बात किया जाए तो एस जो है ये है ना, ये जो एस दिया हुआ है ये क्या दर्शाता है उसके बारे में पूछ रहा है। ये जो एस दिया हुआ है भाई, ठीक है ना, ये जो एस दिया हुआ है उसके बारे में पूछना, पूछ रहा है कि ये क्या दर्शाता है। तो देखिए दोस्तों ये जो दर्शाता है एस्टेटिक दर्शाता है, क्या दर्शाता है, एस्टेटिक दर्शाता है, ठीक है ना। और ऑप्शन ए में कहा रहा है कि सिमेट्रिक, तो सिमेट्रिक से कोई नहीं मतलब है, और न सिंक्रोनस से मतलब है, न सिक्योर से मतलब है। ओनली फॉर एक ऑप्शन को यानी कि ढूंढना है, और वो ऑप्शन दोस्तों यानी कि एस्टेटिक जो कि बी में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, राइट आंसर इसका बी हो जाएगा।
अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन जो है दो सौ छप्पन निबल्स के बराबर है? कितना? तो दो सौ छप्पन। और दो सौ यानी कि छप्पन निबल की अगर बात किया जाए, ठीक है, अगर निबल्स की अगर बात किया जाए दोस्तों, तो दो सौ छप्पन निबल्स के बराबर जो होता है वो एक सौ अट्ठाईस बाइट्स होता है। कितना होता है? एक सौ अट्ठाईस यानी कि बाइट्स होता है। ऑप्शन ढूंढेंगे, ऑप्शन ए में जो कह रहा है कि चार किलो बाइट, तो चार किलो बाइट नहीं होता है ना, एक किलो बाइट होता है। ये जो होता है दोस्तों यानी कि 128 बाइट्स होता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है? 128 बाइट्स, तो ऑप्शन सी में है। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न पे। और इस प्रकार का प्रश्न आप लोगों को टी टू में जरूर देखने को मिलेगा, तो इसको जरूर आप लोग अच्छा से ध्यान से समझिएगा। तो चलिए क्वेश्चन में कह रहा है कि आठ रिकॉर्डिंग सतहों और प्रति ट्रैक चार भाग वाली एक हाई डिस्क पर विचार करें। ठीक है भाई, यदि कुल भागों की संख्या 320 है, कितना है? कुल भागों की संख्या 320 है, तो प्रति रिकॉर्डिंग सतह यानी कि ट्रैक की संख्या हमसे पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है इसमें? तो देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है ये हमसे पूछ रहा है कि ट्रैक की संख्या, ठीक है, ट्रैक की संख्या। और ट्रैक की संख्या अगर पूछे तो जो रिकॉर्डिंग सतह दिया हुआ है, ठीक है, जो रिकॉर्डिंग सतह दिया हुआ है वो, ठीक है, तो आठ रिकॉर्डिंग सतह है और यानी कि ट्रैक की जो संख्या है उसको आपस में यानी कि मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आठ को अगर चार से करेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि बत्तीस हो रहा है, ठीक है। और ये बत्तीस जो आया दोस्तों, जो भाग दिया हुआ है यानी जो कुल भाग है उससे क्या करना है, यानी कि डिवाइड कर देना है। 132 और भागा यानी कि बत्तीस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, बत्तीस दही यानी कि कितना होता है, 320 होता है। और राइट आंसर की बात किया जाए यानी कि रिकॉर्डिंग सतह जो होगा दोस्तों, यानी कि ट्रैक का जो रिकॉर्डिंग सतह होगा वो दस होगा। कितना होगा, दस होगा। ऑप्शन किसमें दिया है, ऑप्शन ए में दिया है दस। राइट आंसर की बात किया जाए तो करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। चार से कोई मतलब नहीं है ना, आठ से कोई मतलब है ना, बत्तीस से कोई मतलब है। और ये दोस्तों इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेम बेस पे बस यही ये वैल्यू, ये वैल्यू और ये वैल्यू चेंज रहेगा। और दो क्वेश्चंस यहाँ से आप लोगों को जो है UPPCL TG2 computer के एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको जरूर ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और एक सिलेंडर वाला भी पूछता है, ठीक है, तो उसको भी बताएंगे। तो देखिए छः नंबर प्रश्न है आज का। क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से असंगत विकल्प का चयन करना है, ठीक है। तो M F L O P S, उसके बाद यानी कि G H H, G H Z, उसके बाद यानी कि गीगाबाइट, उसके बाद जो एम आई पी एस, ठीक है। तो गीगाबाइट दोस्तों यानी कि इसमें जो दिया हुआ है ऑप्शन सी में, ये सबसे अलग है, ठीक है। ये दोस्तों यानी कि जो ए दिया है, बी दिया है और डी दिया है, ये तीनों रिलेटेड है। तीनों क्या है, तो एक दूसरे से यानी कि रिलेटेड है। लेकिन यानी कि डी में जो दिया हुआ है ये सबसे, सॉरी सी में जो दिया हुआ है ये सबसे अलग है। तो यानी कि विकल्प असंगत वाला को चुनना ही था, तो सी राइट आंसर इसका हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी कि गलत वाला को चुनना है। ए में कह रहा है एस रैम को पावर रिफ्रेश विद्युत सर्किट की आवश्यकता नहीं होती है। बी में कह रहा है एस रैम को सिंक्रोनस रैंडम एक्सेस मेमोरी भी कहा जाता है। सी में दिया है यानी कि एस रैम ट्रांजिस्टर और लेंस का उपयोग करता है, ये तो करता है। डी रैम जो है एस रैम से यानी कि तेज होता है, ये भी बात सही है कि डी रैम जो है स्लो होता है अकॉर्डिंग टू एस रैम की अपेक्षा। तो यानी कि जो असंगत विकल्प यानी कि असत्य विकल्प को जो चुन-, चुनना है, तो बी में जो कह रहा है ये सरासर गलत है। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज का अगला प्रश्न दिया है आठ बिट एड्रेस लाइन का उपयोग करके कितने अलग अलग एड्रेस बनाए जा सकते हैं। कितना, यानी कि आठ बिट का, ठीक है। आठ बिट यानी कि एड्रेस लाइन को जो अगर, अ, उपयोग किया जाएगा तो अलग अलग एड्रेस लाइन की जो संख्या होगा दोस्तों, ठीक है, आठ, अ, एड्रेस लाइन का जो होगा वो एक सौ अट्ठाईस होगा। कितना होगा, एक सौ अट्ठाईस होगा, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस होगा। और ऑप्शन किसमें दिया हुआ है, एक सौ अट्ठाईस, तो ऑप्शन जो दिया हुआ है सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दिया हुआ है दो किलो बाइट्स में कितने बाइट्स होते हैं, ठीक है, क्या है, दो किलो बाइट्स में कितने बाइट्स होते हैं। तो देखिए एक किलो बाइट्स में जो होता है दोस्तों यानी कि दस सौ चौबीस, ठीक है, बाइट्स होता है, ठीक है, एक किलो बिट में। तो अब रही बात कि इसमें पूछ रहा है बाइट्स, तो इसको क्या करना है, यानी कि दो से यानी कि मल्टीप्लाई कर देंगे अगर दो सौ चौबीस को तो क्या हो जाएगा, दो दूना चार यानी कि आठ, यानी कि बीस सौ अड़तालीस हो रहा है। कितना हो रहा है, बीस सौ अड़तालीस बाइट्स हो जाएगा। ऑप्शन किसमें दिया है, बीस, बीस सौ अड़तालीस, तो ऑप्शन बी में दिया हुआ है। किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन बी में दिया हुआ है। राइट आंसर की अगर बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, और इस प्रकार का प्रश्न आप लोगों को काफी ज्यादा एग्जाम में देखने को मिलेगा, है ना। इस चैप्टर से लगभग पाँच, चार से चार या पांच क्वेश्चन जरूर आएगा, और दो क्वेश्चन एक सिलेंडर वाला पूछ सकता है, और एक वो जो बताया है यानी कि रिकॉर्डिंग सतह वाला वो पूछ सकता है, और इस समय से एक दो प्रश्न रह सकता है, वही पाँच छः प्रश्न आने की संभावना है इस चैप्टर से, और आता ही है हर बार। दसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन एक किलो बाइट के बराबर है। तो एक किलो बाइट, तो एक किलो बाइट बराबर दोस्तों जो बिट्स की संख्या होगा इक्यासी सौ बिरानवे होगा। कितना होगा, इक्यासी सौ बिरानवे होगा। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है, ऑप्शन बी में दिया है इक्यासी सौ बिरानवे। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। आज का अगला प्रश्न दिया है, यदि हार्ड डिस्क में चार रिकॉर्डिंग सतह है, ठीक है, तो सबसे पहले यानी कि रिकॉर्डिंग सतह कितना है भाई, तो रिकॉर्डिंग सतह देखिए यहाँ से ध्यान से देखिएगा, और ये प्रश्न जो है यानी कि वैल्यू बदल के आप लोगों को एग्जाम में जरूर आएगा। तो यानी कि रिकॉर्डिंग की अगर बात किया जाए, ठीक है, यानी कि रिकॉर्डिंग का जो यानी कि सतह है कितना है, तो चार है। डिस्क की संख्या, रिकॉर्डिंग की सतह नहीं, डिस्क की संख्या लिखिएगा, ठीक है, डिस्क की संख्या कितना है तो चार है। उसके बाद जो दिया हुआ है यानी कि ट्रैक, तो सतह कितना है यानी कि सोलह ट्रैक है, ठीक है। ट्रैक की अगर बात किया जाए यानी कि सोलह ट्रैक है। उसके बाद जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, ध्यान से देखिए, क्वेश्चन में ये दिया हुआ है कि आठ सेक्टर में विभाजित है, तो सेक्टर कितने में विभाजित है, सेक्टर, तो सेक्टर यानी कि आठ में विभाजित है। अब कह रहा है कि सिलेंडर की संख्या ज्ञात करें, तो एक यानी कि पॉइंट आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा क्या? तो ट्रैक की संख्या, ठीक है, ट्रैक की संख्या बराबर सिलेंडर की संख्या, सिलेंडर की संख्या, ठीक है। ये अगर ध्यान रखते हैं तो आप लोगों को एक नंबर यानी कि 20 में से हेल्प करने वाला है, जो आप लोगों को 20 नंबर कंपलसरी लाना है टी टू में कंप्यूटर में। <clears throat> तो अगर इसको ध्यान रखते हैं तो एक सेम प्रश्न आप लोगों को एग्जाम में जरूर आएगा। अब रही बात की यानी कि जो ट्रैक कहा रहा है दोस्तों, यानी कि 16 ट्रैक यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो इसमें सिलेंडर का जो संख्या होगा वो भी 16 ही होगा, और ऑप्शन किसमें दिया है 16, तो ऑप्शन बी में दिया है, ठीक है। करेक्ट आंसर की अगर बात किया जाए, राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि निम्नलिखित में से किसमें ट्रांजिस्टर और लेंस का उपयोग किया जाता है, ठीक है। साथ देखिए ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर और लेंस का, ठीक है, और ट्रांजिस्टर और लेंस का जो प्रयोग किया जाता है दोस्तों वो एस रैम में किया जाता है। किसमें किया जाता है? एस रैम में किया जाता है, ठीक है। सिंक्रोनस रैंडम एक्सेस मेमोरी में किया जाता है, ठीक है। और डी रैम का मतलब क्या होता है? डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, ठीक है। तो ये सब ध्यान में रखिएगा, फुल फॉर्म भी पूछता है। तो अगर आप लोगों को UPPCL TG2 में कंप्यूटर में क्वालिफाई होना है तो वीडियो में इन तक जरूर बने रहे। आप लोगों को एक एक पॉइंट हम बताएंगे किस तरीका से प्रश्न आता है, ठीक है, कैसे हल करना है, तो और क्या क्या प्रश्न आने वाला है इस चैप्टर से आप लोग जरूर समझ लीजिएगा अगर वीडियो में इन तक बने रहिएगा तो। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है। <clears throat> अगला प्रश्न है एक बाइट में कितने बिट होता है, ठीक है। क्या पूछ रहा है? एक बाइट में कितने बिट होता है। तो एक बाइट बराबर यानी कि बिट, ठीक है, एक बाइट बराबर, एक बाइट बराबर, ठीक है, एक बाइट बराबर जो बिट होता है दोस्तों, एक बाइट में यानी कि आठ बिट होता है। कितना होता है? आठ बिट होता है। एक बाइट में आठ बिट होता है, ठीक है। और एक बाइट में, ठीक है, एक, एक बाइट में, ठीक है ना, एक बाइट में दो निबल होता है। क्या होता है? दो निबल होता है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, क्योंकि ए में जो दिया हुआ है आठ दिया हुआ है, ठीक है।